हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं YouTube channel Sarkari Job News। इस वीडियो में 10 January 2019 के तमाम इंपॉर्टेंट current affairs हैं। इसे The Hindu, इंडियन एक्सप्रेस सहित कई न्यूज़पेपर और पीआईबी रिपोर्ट्स के आधार पर तैयार किया गया है। तो शुरू करते हैं आज का current affairs. क्वेश्चन होगा, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण 9 January 2019 से किस शहर में शुरू हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर है पुणे। देखिए, ये क्वेश्चन दूसरे ढंग से भी आ सकता है कि इस गेम्स की मेज़बानी कौन सा राज्य कर रहा है, तो वो महाराष्ट्र है। आयोजन हो रहा है पुणे के श्री शिव छत्रपति स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और केंद्रीय खेल राज्य मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने इसका उद्घाटन किया है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है वो के आई वाई जी इसे शॉर्ट में कहते हैं। इसका पहले जो नाम था वो खेलो इंडिया स्कूल गेम्स था, उसे बदलकर अब खेलो इंडिया यूथ गेम्स कर दिया गया है और पहली बार आयोजन में कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भाग ले रहे हैं। बारह दिन तक ये गेम्स चलेगा और 6000 खिलाड़ी इसमें हिस्सा ले रहे हैं। इसमें टोटल 18 गेम्स हैं और अंडर 17, अंडर 21 वर्ग में ये सब अपना भाग्य आजमाएंगे। ये मैं थोड़ा डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जो गेम्स है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बहुत महत्वाकांक्षी ये योजना है, ताकि अच्छे खिलाड़ियों को ढूंढा जा सके इस देश में। तो एक क्वेश्चन आपसे कि ये जो गेम्स है वो 2018 में कहाँ आयोजित हुआ था, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना इसके बारे में। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लाइक ज़रूर करो। आप लाइक करते हैं तो इससे मेरा उत्साह बढ़ता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला जो current affairs है वो 124वें संविधान संशोधन विधेयक को लेकर है। देखिए, 9 जनवरी को राज्यसभा ने इसे पास कर दिया रात को, और इसके तहत सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों को शिक्षा और रोजगार में 10% आरक्षण देने का ये मुद्दा है। तो बिल को लेकर राज्यसभा में वोटिंग हुई रात को 9 जनवरी को, और इसमें 165 सांसदों ने समर्थन में वोट किया और खिलाफ में मात्र 7 वोट पड़े। देखिए, लोकसभा ने 8 जनवरी को ही बहुमत से इस विधेयक को पारित कर दिया था। तो ऐसा सरकार का कहना है कि अब राज्यों की मंजूरी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है इस विधेयक में। ऐसे में इस विधेयक को अब सीधे राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा और वहाँ से सिग्नेचर होते ही संविधान में संशोधन मान्य हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन होगा, किस केंद्रीय मंत्रालय ने ऑनलाइन अभियान वेब वंडर वुमन लॉन्च किया है, जिसके तहत सोशल मीडिया के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन का एजेंडा चलाने वालों को खोजना और मान्यता देना मकसद है? तो इसका आंसर होगा महिला और बाल विकास मंत्रालय। ओके, अच्छा, इसके लिए मंत्रालय ने ब्रेक थ्रू और ट्विटर इंडिया के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, मतलब साझेदार हैं वो दोनों। इस अभियान के तहत पूरी दुनिया से नॉमिनेशन के थ्रू भारतीय मूल की महिलाओं की जो प्रविष्टियां हैं वो आमंत्रित की जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन होगा, प्रसार भारती ने आकाशवाणी की किस सेवा को निजी चैनलों को प्रसारित करने की अनुमति दी है? आंसर होगा इसका समाचार। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, येलो वेस्ट आंदोलन वर्तमान में बेल्जियम और नीदरलैंड सहित कई यूरोपीय देशों में पहुंच चुका है, तो इसका आरंभ किस देश से हुआ था? इसका आंसर है फ्रांस। आ, कुछ वक्त पहले आपने देखा होगा फ्रांस से काफ़ी खबरें आ रही थी इसको लेकर। तो येलो वेस्ट नाम क्यों है? देखिए, फ्रांस में क्या हुआ था कि फ्यूल टैक्स में काफ़ी बढ़ोतरी और जो ट्रांसपोर्ट के जो प्रदूषण कारक हैं उसके लेकर टैक्स में प्रस्तावित वृद्धि की गई थी। तो इसी के खिलाफ लोग सड़कों पर उतरे थे और एक खास तरह का पीले रंग की उन्होंने जैकेट पहनी हुई थी लोगों ने, तो इसलिए इसका नाम जो है येलो वेस्ट आंदोलन रखा गया। इसकी शुरुआत तो फ्रांस में हुई थी, लेकिन अब अन्य देशों में भी ये फैल गया है। लंदन में भी लोग देखे गए हैं, येलो वेस्ट आंदोलन के कार्यकर्ता लोग देखे गए हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन होगा, वर्ल्ड बैंक का अंतरिम अध्यक्ष एक फरवरी को कौन बनेगा? तो इसमें से आंसर है क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा। ओके, वो इस वक्त वर्ल्ड बैंक की मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ हैं और हाल ही में इसके अध्यक्ष ने एक फरवरी से पद छोड़ने का ऐलान किया है। इसका जिक्र मैंने कल के current affairs में किया था, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कि वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष का नाम जिन्होंने एक फरवरी से पद छोड़ने का ऐलान किया हुआ है। ओके, तो वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो यूएसए में है, वाशिंगटन डीसी में। इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। तो इसका काम क्या है? तो लोन के माध्यम से जो देश हैं अलग अलग बहुत सारे, तो उनकी अर्थव्यवस्थाओं को एक व्यापक वर्ल्ड इकोनॉमी में शामिल करना है। विकासशील देशों यानी डेवलपिंग कंट्री में गरीबी उन्मूलन के प्रयास करना है। अगला क्वेश्चन भी वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड है।
वर्ल्ड बैंक ने 8 जनवरी को global economic prospects darkening skies report जारी की है। तो इसके अनुसार वर्ष 2019-20 के दौरान भारत का सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी कितने प्रतिशत की दर से बढ़ेगा, जीडीपी क्या होगा, ग्रोथ रेट? तो इसका आंसर है 7.5%। देखिए, वर्ल्ड बैंक की इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि भारत जो है वो 2018-19 में दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ती अर्थव्यवस्था वाला देश बना रहेगा और 18-19 में भारत का जो जीडीपी है वो 7.3% की दर से बढ़ेगा। दूसरी ओर चीन का जो विकास दर है वो 6.3% रहने की उम्मीद है। तो ये जो आंकड़ा है ताज़ा वाला वो 2019-20 का है, जो कि 7.5% का ग्रोथ रेट है। एक और बात कही गई है इस रिपोर्ट में कि जीएसटी और नोटबंदी के कारण 2017 में भारत की अर्थव्यवस्था में गिरावट आई थी। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने 9 जनवरी को मासिक पत्रिका जल चर्चा का विमोचन किया, यानी लॉन्च किया। तो ये किस मंत्रालय की पत्रिका है? इसका आंसर होगा केंद्रीय जल संसाधन मंत्रालय। तो एक और क्वेश्चन आपसे, आप बताइए कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के पास कौन-कौन सा मंत्रालय है? कई सारे मंत्रालय हैं, आप बताइएगा ज़रूर। मैंने इसी क्वेश्चन में हिंट दिया हुआ है। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन होगा, हॉटस्टार के किस पूर्व सीईओ ने फेसबुक इंडिया के उपाध्यक्ष और एमडी का कार्यभार संभाल लिया है? अभी हाल ही में संभाला इन्होंने। आंसर होगा इसका अजीत मोहन। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन होगा, ये पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। कांग्रेस ने किसे महिला कांग्रेस की पहली ट्रांसजेंडर राष्ट्रीय महासचिव नियुक्त किया है? देखिए, ट्रांसजेंडर का मामला है और ऐसा पहली बार हुआ है, तो इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। आंसर होगा इसका अप्सरा रेड्डी। वो इससे पहले बीजेपी और एआईएडीएमके की भी सदस्य रह चुकी हैं। अगला क्वेश्चन है, इन्फोसिस साइंस फाउंडेशन ने 10वें इन्फोसिस पुरस्कार 2018 की घोषणा की है अभी हाल ही में। तो इसमें इंजीनियरिंग और कंप्यूटर साइंस के क्षेत्र में किसे सम्मानित किया गया? आंसर है इसका नवकांत भट्ट। देखिए, 5 जनवरी 2019 को ये ऐलान हुआ है। टोटल 6 श्रेणियों में और 6 प्रतिष्ठित प्रोफेसर को ये सम्मान दिया गया है। तो इसको देख लेते हैं। इंजीनियरिंग और कंप्यूटर विज्ञान में नवकांत भट्ट को दिया गया है। मानविकी में कविता सिंह को, जीव विज्ञान में रूप मलिक को, गणितीय विज्ञान में नलिनी अंतरामन, शारीरिक विज्ञान में एस के सत्येश और सामाजिक विज्ञान में सेंथिल मुलैनाथन। ओके, तो एक क्वेश्चन आपसे, आप बताइए कि इन्फोसिस के चेयरमैन कौन हैं? आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर देना। देखिए, मैं जो ये सब क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे, इसका अगर आप जवाब देते हैं, लिखते हैं, तो इससे आपकी ही प्रैक्टिस अच्छी होती है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन होगा, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था की report global report on trafficking in persons 2018 के मुताबिक दुनिया भर में मानव तस्करी भयावह रूप ले चुकी है और इसके पीड़ित तकरीबन हर तीसरा शख्स बच्चा है। इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है ये और इसे जारी किया है संयुक्त राष्ट्र ने, यानी यूनाइटेड नेशंस ने। और संयुक्त राष्ट्र के किस ऑफिस ने जारी किया है? तो UN office on drug and crime, UNODC, उसी ने ये रिपोर्ट जारी की है अभी हाल ही में। इसमें कहा गया है कि पश्चिम और दक्षिण यूरोप में पीड़ितों की तस्करी बांग्लादेश, भारत, पाकिस्तान समेत कई दक्षिण एशियाई देशों से हुई है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी का 105वां सदस्य कौन सा क्रिकेट एसोसिएशन बन गया है? आंसर है इसका अमेरिकी क्रिकेट संघ यानी यूएसए क्रिकेट, इसे इंग्लिश में कहेंगे अमेरिकी क्रिकेट एसोसिएशन। देखिए, ये देश पहले भी आईसीसी का मेंबर था, लेकिन 2017 के जून महीने में इसकी सदस्यता रद्द कर दी गई थी। अमेरिकी क्रिकेट एसोसिएशन के चेयरमैन हैं पराग मराठे और अमेरिका जो है वो दुनिया के उन 24 टीमों में शामिल है जिन्होंने कभी ना कभी इंटरनेशनल वनडे मुकाबले खेले हैं, क्रिकेट खेले हैं। तो ये था 10 जनवरी 2019 का इंपॉर्टेंट current affairs. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके करियर में लाभ पहुंचा सकता है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।